दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाऊ इसी तरह से आँखों का एक रोग होता है जिसको कैटरेक्ट कहते हैं मोतिया बिंद को गलाने की टाकत अगर गुनिया में किसी चीज में है तो वो कांदे की रस में बिना ओपरेशन अगर आपको आँखें ठीक रखनी है तो कांदे का रस सतत आँखों में डाले जिंदगी भर आप चाहते हैं कि आँखों को चश्मा ना चड़े और कभी भी आँखें आपकी खराब ना हो तो कांदे का रस आप अपनी आँखों में डाले आप में से किसी को भी मोतिया बिन्द हो गया हो और आप नहीं चाहते कि आपका ओपरेशन हो या आपके पास ओपरेशन करानी के लिए पैसा नहीं है तो आप कांदे के रस से मोतिया बिन्द को गला सकते हैं और आँखें ठीक कर सकते हैं इसको कितने दिन लेना है कैसे लेना है इसका सूत्र में बता दєता हूं कागज पहनों तो लिखे हुँजctione क्योंकि ये बहुत काम आये था एक चमच पांडरे कांडे का रस देखिए कांदा एक ही कामता है जिसको पांडरा कांडा कैसे है ये लाल वाला किसी काम कर नहीं, औशदी ये गुन जो हैं वो सफेद प्याज में ही है, पांडरे कांदे में ही है, लाल वाले में कोई औशदी ये गुन नहीं है, वो तो खाने के लिए आप खा सकते हैं, औशदी ये गुन उसमें नहीं है, औशदी ये गुन जो हैं वो पां एक पंद्रे कांदे का एक माच रस ले लीज्य हुजए। एक चम्मच इसमें लिंबू का रस मिलादी EL कि एक लीबू आता है विक मच बेदाना लीबू कहते है जिसमें जादा भीज नहीं होते हैं। वो बहुत अच्छा है, एक चम्मच लिंगू का रस, एक चम्मच फांड़े कांड़े का रस, फिर इसमें आप मद मिला दीज़ें, लगबग तीन से चार चम्मच मद, और इसी में एक चम्मच गुलाब जल मिला दीज़ें, ये चारों को मिलाकर एक बाटली में भरके रख लिए, और खुब अच्छे से हिलाकर एक एक थेम आँख में डाली, एक महीने लगातर डाल दिया, तो मुतिया बिंद आपका कटके निकल जाए, गुलाब जल एक चम्मच, जितना आपका कांड़े का रस, उतना ही गुलाब ज लेकिन मद इसमें तीन से चार कोट जाती, तो मने तीन से चार चम्मच मद, अब ये जो सुल्यूशन तयार हुआ है, इसको बाटली में भरके रखेंगे, चार बाच महीने ये खराब नहीं होता, इसको रूम टेंपरेचर पे भी रखा जा सकता है, जरूरी नहीं है कि अब इन खतम कर देगा, और एक बीमारी है आँखों की, जिसको ग्लू कोमा कहते हैं, ग्लू कोमा, ग्लू कोमा मने काला पानी, आँखों में हमेशा काला काला दिखता है, और कुछ दिखता ही नहीं, उनकी भी ये सबसे च्छे होशन, और एक बीमारी है आँखों में, जिस प्ति के रूप में क्या है? अगर जहन है चुस्त-जहन एक तो वो कांडा यूज्जिट नहीं कर सकते हैं और दूसरा मद भी नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए ऐसी ही बीमारी अगर है तो एक दूसरी ऑशद बता देता हूँ जो कांदा यूज नहीं करते और जो मद भी यूज नहीं करते उनके लिए बहुत अच्छी आउशद इसी बीमारी में जिनको कैटरेक्ट है, ग्लुकूमा है, रेटिनल डिटेच्मेंट है उसकी आउशद का नाम है गाय का मूत गू मूत गाय का मूत रिकठा कर लीजे, किसी बाट लीजे और उसको रख लीजे इसी को एक एक थेम आँख में डालना है, बस, सी देसी गाय का मूत गाय माने देशी गाय, देशी गाय का मूत एक एक थेम रोज राथ को आँख में डालीए, सोते समय तो एक से सवा महिने में यह भी आपका cataract ठीक कर देगा सवा दो महिने में glucuma ठीक हो जाता है और तीन महिने सपट डालें तो retinal detachment ठीक कर देगा चार महिने लगाता है डालेंगे तो चश्मा उतार देगा आपका इने तो मुतिया बिंदु जो है जी मर्च हो जाता है या बाहर निकलता है मर्च हो जाता है वो एक्चुली क्या है मोतिया बिंद एक तरह से फैट है वसा है तो वसा जल जाता है जल जाता है तो वो वहीं अंदर ही खतम हो जाता है बाहर नहीं निकले है जी चांके अगर गाय बड़ी है जो तीन चार वार मा बन चुकी है उस गाय का मूत्र लेंगे तो फिल्टर करनीगे और गाय की बच्छडी है तो वो डायरेक्ट भी डाल सकते हैं क्योंकि वो बहुत शुद्ध होता है और काफी कुछ फिल्टर होके जाता है आखों के रोग में मैंने इससे अच्छी कोई आउशद अभी तक नहीं देखी वो मूत्र से अच्छी एकदम टैक्स फ्री, कॉस्ट फ्री साइड एफेक्ट नहीं है और एक्सपाईरी देख कुछ भी नहीं हर गली हर गाउं में उपलग देख और गाय माता इतनी अध्वुत है कि वो कभी भी मूत्र देने के लिए पैसे नहीं लेती आप दब्बा लगा दो भर लो लेकिन रखने का है काच्छी बातली तो काच्छी बातली में अगर आप इसको भरके रखेंगे तो यह कभी भी खराब नहीं होता वो मूत्र रहतों 10 साल 15 साल 20 साल चाक hour 40 साल तक सुरख्षित रखता रहता है तो उसमें कभी भीम जत्व नहीं प्ड़त है यथ्न गंगा जल ने और गाय ओंठम में कभी जनत्म है कि जन दुःती अबने गंगाजल की तर दीपवित्र 12 ऊंप तो इस गोव मूत्र का आप भरपूर इस्तेमाल करिए